राजनीतिक लेख, भारत के पड़ोसी देशों से संबंध, वर्तमान परिप्रेक्ष्य, डॉक्टर शीलवंत सिंह। विदेश नीति में कहा जाता है कि मित्र का चयन किया जा सकता है, पड़ोसी का नहीं। पड़ोसी देशों के साथ संबंध अनिवार्य प्रकृति के होते हैं, न कि स्वैच्छिक। किसी भी देश के आर्थिक विकास व सुरक्षा के लिए अनिवार्य है कि उसके पड़ोसी देशों में शांति व स्थायित्व बना रहे। उदाहरण स्वरूप, यूरोपीय देशों ने विश्व के सम्मुख विकास का जो मॉडल रखा है, उससे स्पष्ट है कि पड़ोसियों के साथ सहयोग व विश्वास के संबंध स्थापित कर विकास को गति दी जा सकती है। यही कारण है कि मानव विकास सूचकांक में शीर्ष रैंक यूरोपीय देशों को ही प्राप्त है। इसी प्रकार दक्षिण पूर्व एशिया अर्थात आसियान देशों ने आपसी सहयोग व सहमति से अपने क्षेत्र को परमाणु मुक्त बनाकर क्षेत्रीय विकास की दर को कई गुना बढ़ा दिया है। उक्त उदाहरणों से स्पष्ट है कि यदि पड़ोसी देशों में शांति, राजनीतिक स्थायित्व तथा आपसी विश्वास मौजूद होगा तो देश में अवश्य ही विकास तीव्र गति से होगा। परिणाम स्वरूप विभिन्न प्रकार की समस्याएँ जैसे गरीबी, बेरोजगारी, नक्सलवाद एवं आतंकवाद की स्थिति कभी उत्पन्न नहीं होगी। भौगोलिक दृष्टि से दक्षिण एशिया क्षेत्र में भारत केंद्रीय स्थिति में है और इस क्षेत्र में पड़ने वाले सभी देशों से भारत की सीमा स्पर्श करती है। इसलिए भारत के आर्थिक विकास व सुरक्षा को बनाए रखने के लिए आवश्यक हो जाता है कि भारत अपने पड़ोसी देशों के साथ मधुर व विश्वसनीय संबंध बनाए रखे। भारत की विदेशी नीति में पड़ोसी प्रथम की नीति को प्राथमिकता दी गई है। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में देश के विदेश मंत्री बने इंद्र कुमार गुजराल ने छोटे पड़ोसी देशों को एक तरफा छूट देने का प्रावधान किया था, जिसे गुजराल सिद्धांत कहा जाता है। ये सिद्धांत भारत को पड़ोसी देशों के साथ बिग ब्रदर की भांति व्यवहार न करके एल्डर ब्रदर की भांति व्यवहार करने की नीति पर बल देता है। चूँकि भारत के पड़ोसी देश आकार में भारत से बहुत छोटे हैं और भारत के हित इन पड़ोसी देशों में निहित हैं, इसलिए भारत को छोटे पड़ोसी देशों के साथ संवेदनशील व्यवहार करते हुए उन्हें एक तरफा छूट प्रदान करनी चाहिए। इस नीति का अनुसरण करते हुए भारत ने वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में फरक्का समझौते के तहत बांग्लादेश को गंगा नदी के जल विभाजन में छूट दी थी। इसके अतिरिक्त 1974 में भारत ने श्रीलंका को कच्चा तीवु द्वीप सौंप दिया था, जो ये दर्शाता है कि भारत ने सदैव ही पड़ोसी देशों के साथ मित्रतापूर्ण संबंधों को महत्व दिया है।
इस नीति का अनुसरण आने वाली वाजपेयी व मनमोहन सरकार ने भी किया। वर्ष 2014 में निर्वाचित सरकार ने डायनेमिक विदेश नीति का अनुसरण करते हुए पड़ोसी प्रथम की नीति की परंपरा को बनाए रखा, जिसका प्रमुख उदाहरण है प्रधानमंत्री मोदी ने अपने शपथ ग्रहण समारोह में सार्क देशों के सभी राष्ट्राध्यक्षों को आमंत्रित किया। भारतीय प्रधानमंत्री ने अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए पड़ोसी देश भूटान का चयन किया। इसी क्रम में देश के उनहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर आसियान देशों के प्रतिनिधियों को आमंत्रित किया। वर्तमान सरकार ने सार्क देशों को दक्षिण एशियाई सैटेलाइट की सेवा प्रदान कर पड़ोसी प्रथम की परंपरा को नई ऊंचाइयाँ दी। एक, भारत अफ़गानिस्तान संबंध। भारत अफ़गानिस्तान में शांति तथा स्थायित्व की स्थापना और आधारभूत संरचना का निर्माण एवं क्षमता निर्माण कार्यक्रम में सहयोग कर रहा है। उदाहरणार्थ, भारत अफ़गानिस्तान में डेलाराम जराज राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण कर रहा है। भारत द्वारा मजार शरीफ से हेरात के मध्य संपर्क सड़क का निर्माण किया जा रहा है। भारत ने अफ़गानिस्तान में सलमा बाँध का निर्माण कर काबुल में बिजली आपूर्ति उपलब्ध कराने का कार्य किया है। भारत ने अफ़गानिस्तान के साथ व्यापारिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए हवाई कॉरिडोर की शुरुआत की है। भारत ने ईरान में चाबहार पत्तन का निर्माण कर अफ़गानिस्तान में आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति का मार्ग प्रशस्त कर लिया है। इस क्रम में भारत के चाबहार पत्तन के द्वारा अफ़गानिस्तान में एक लाख दस हज़ार टन गेहूँ की पहली खेप पहुँचाने का कार्य किया है। भारत सरकार ने अफ़गानिस्तान में पार्लियामेंट भवन के निर्माण में न केवल वित्तीय सहायता दी है, बल्कि निर्माण भी भारत सरकार द्वारा किया गया है। भारत द्वारा अपने पड़ोसी देश अफ़गानिस्तान के लिए किए जा रहे कार्यों को देखते हुए अमेरिका की ट्रंप सरकार ने इस बात को स्वीकार किया है कि अफ़गानिस्तान के स्थायित्व में भारत की भूमिका निर्णायक होगी। दो, भारत चीन संबंध। चीन बांग्लादेश के बाद भारत के साथ भौगोलिक सीमा साझा करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश है। चीन भारत के पाँच राज्यों यथा जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम व अरुणाचल प्रदेश आदि राज्यों से सीमा स्पर्श करता है। चीन का 21वीं सदी में आर्थिक एवं सामरिक शक्ति के रूप में उभार हुआ है और संभवतः 21वीं सदी चीन की सदी है। भारत के द्वारा चीन के साथ डिलिंकिंग नीति को अपनाया गया है, जिसके तहत आर्थिक संबंधों और सीमा विवाद को अलग अलग देखने का प्रयास किया गया है। वर्तमान में भारत चीन द्विपक्षीय व्यापार लगभग छिहत्तर बिलियन डॉलर का हो गया है।
चीन ने स्ट्रिंग ऑफ़ पर्ल्स और वन बेल्ट वन रोड जैसी परियोजनाओं के माध्यम से दक्षिण एशियाई देशों में अपनी सॉफ्ट पावर को बढ़ाया है। इस परियोजना के माध्यम से चीन हिंद महासागर के महत्वपूर्ण संचार मार्ग पर पत्तनों का निर्माण कर रहा है, जिसके तहत सूडान में पत्तन का निर्माण 10 बिलियन डॉलर के निवेश के साथ पाकिस्तान का ग्वादर बंदरगाह का निर्माण एक बिलियन डॉलर के निवेश के साथ श्रीलंका के कोलंबिया पोर्ट व हम्बनटोटा पोर्ट का पिचासी प्रतिशत स्टेक चीन के पास है। बांग्लादेश के चटगांव पोर्ट पर 8 बिलियन डॉलर का निवेश, म्यांमार के काया क्यू पोर्ट का निर्माण, थाईलैंड में लीम चबांग पोर्ट व कंबोडिया में सिहानो कविल्ले पोर्ट व सेज के निर्माण में तीन बिलियन डॉलर का निवेश कर चीन दक्षिण एशिया में भारत को घेरने का प्रयास कर रहा है। चीन भारत के पड़ोसी देशों को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराकर उन देशों पर अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। हिंद महासागर में चीन के बढ़ते प्रभाव को संतुलित करने के उद्देश्य से भारत ने भी महत्वपूर्ण निर्णायक कदम उठाए हैं, जैसे पृष्ठ संख्या 112। एक एससीओ व ब्रिक्स समूहों की बैठकों में भारत चीन के साथ संबंधों को सुधारने का प्रयास कर रहा है। दो, भारत ने सामरिक नीति के तहत मालाबार सैन्य अभ्यास, जो भारत व अमेरिका के मध्य होता था, वर्ष 2015 में जापान को भी इस सैन्य अभ्यास का नियमित सदस्य बना दिया था। तीन, भारत क्वैड अर्थात अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, भारत समूह में शामिल हुआ है। तीन, भारत नेपाल संबंध। नेपाल भारत से धार्मिक, सांस्कृतिक एवं भाषाई रूप से अत्यधिक नजदीक है। अप्रैल 2015 में जब नेपाल में भूकंप आया था तो पड़ोसी प्रथम की नीति के तहत भारत सर्वप्रथम नेपाल में सहायता पहुँचाने वाला देश था। लेकिन लेकिन वर्ष 2016 में नेपाल में संविधान को लेकर चले मधेसी आंदोलन और बॉर्डर पर हुई नाकेबंदी से भारत द्वारा नेपाल को भेजी जाने वाली वस्तुओं की आवाजाही बाधित हुई तो नेपाल में भारत के विरोध में स्वर तेज होने लगे। इस स्थिति में भारत ने नेपाल के साथ अपने संबंध घनिष्ठ एवं सहयोगात्मक बनाए रखने हेतु प्रयास तीव्र कर दिया है, क्योंकि चीन भारत व नेपाल के इस परिस्थिति का फायदा उठाकर नेपाल पर अपना प्रभाव बढ़ा रहा था, जिसके चलते नेपाल चीन की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव परियोजना का हिस्सा बन गया है। चीन नेपाल में कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के क्रम में लासा से काठमांडू तक रेल लाइन का विस्तार कर रहा है, जिसे 2020 तक पूर्ण किया जाएगा। नेपाल के वर्तमान प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली द्वारा चाइना फ़र्स्ट और प्रो इंडिया नीति को अपनाया जा रहा है।
नेपाल की इस बदली हुई विदेश नीति के पश्चात के पी शर्मा ओली की भारत यात्रा हुई। भारतीय विदेश मंत्री व प्रधानमंत्री की भी नेपाल यात्रा हुई। भारतीय प्रधानमंत्री की जनकपुर यात्रा वर्ष 2018 में उन्होंने कहा कि नेपाल के बिना भारत के धाम व आस्था अधूरे हैं। इसी क्रम में भारत ने जनकपुर अयोध्या तक बस सेवा की शुरुआत की और रक्सौल काठमांडू तक रेल संपर्क स्थापित करने की घोषणा की। जल विद्युत उत्पादन के क्षेत्र में साझा सहयोग के लिए अरुण थर्ड परियोजना पर समझौता हुआ, जिससे नेपाल के आर्थिक विकास को गति मिलेगी। साथ ही दोनों देशों के मध्य कनेक्टिविटी बढ़ने से आर्थिक, धार्मिक व सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में सहयोग बढ़ेगा। चार, भारत भूटान संबंध। भारत भूटान संबंध सहयोग के मॉडल पर आधारित है। 8 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को दार्जिलिंग में भारत भूटान के मध्य शांति और मित्रता समझौता हुआ, जिसके अनुसार निम्न समझौते किए गए। एक, दोनों देशों के बीच शांति और दोस्ती रहेगी। दो, भूटान के अंदरूनी मामलों में भारत हस्तक्षेप नहीं करेगा। तीन, दोनों देशों के बीच मुक्त व्यापार होगा। चार, भूटान को भारत में हर तरह का रास्ता दिया जाएगा। पाँच, भूटान हथियारों की खरीद व बिक्री भारत की सहमति के बगैर नहीं करेगा। छह, दोनों देश एक दूसरे के नागरिकों के साथ अपने नागरिकों की तरह व्यवहार करेंगे। सात, दोनों देश एक दूसरे के देश के अपराधियों को न्याय के लिए लौटाएँगे। उक्त समझौते का ही परिणाम है कि डोकलाम विवाद में भारत ने भूटान का साथ दिया। वर्ष 2008 में भूटान में लोकतंत्र की स्थापना हुई और ये परिवर्तन शांतिपूर्ण रूप से हुआ, जिसमें भारत की निर्णायक भूमिका रही। भारत भूटान में जल विद्युत ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सहयोग कर रहा है। भूटान में भारत के सहयोग से चुकरवा ताला जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया है। इस परियोजना से निर्मित विद्युत को भारत द्वारा खरीदा जाता है, जो भूटान की आय का महत्वपूर्ण स्रोत है। भारत ने भूटान में सड़क परियोजना व हवाई अड्डे के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर भूटान को शेष विश्व के साथ जोड़ने का प्रयास किया है। भूटान में आधारभूत संरचना के विकास में भारत के बजट से अनुदान राशि का बड़ा हिस्सा दिया जाता है। भूटान भारत के लिए न केवल निवेश बल्कि सामरिक व सुरक्षा की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण देश है। क्योंकि भौगोलिक दृष्टि से भूटान एशिया के दो बड़े देशों, चीन व भारत के बीच स्थित है। भूटान की इस भौगोलिक अहमियत को समझते हुए भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ अट्ठावन में भूटान की यात्रा की थी। इसी परंपरा को आगे बढ़ाते हुए वर्ष 2014 में भारत में आई नवीनतम सरकार के प्रधानमंत्री ने अपनी प्रथम विदेश यात्रा हेतु भूटान को चुना।
जिसका परिणाम ये हुआ कि वर्ष 2018 में हुए भूटान के चुनाव में पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रधानमंत्री ने भी अपनी पहली विदेश यात्रा के लिए भारत का ही चुनाव किया। भारत की सीमा से लगे अन्य पड़ोसी देशों की तुलना में भूटान भारत का सबसे हितैषी व परंपरागत मित्र बना हुआ है, जिसका प्रत्यक्ष उदाहरण वर्ष 2018 को भारत भूटान राजनयिक संबंध के स्वर्ण जयंती समारोह के रूप में मनाया गया है। पाँच, भारत बांग्लादेश संबंध। भारत अपने पड़ोसी देशों में बांग्लादेश के साथ लंबी सीमा साझा करता है, इसलिए बांग्लादेश भारत के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण पड़ोसी देश है। वर्ष 1971 में भारत के सहयोग से पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश के रूप में दक्षिण एशिया के मानचित्र में स्थापित होने वाला सबसे नवीनतम देश बना। बांग्लादेश प्रत्यक्ष रूप से भारत की सुरक्षा के लिए कोई खतरा नहीं है, किंतु अवैध घुसपैठियों के कारण भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में धार्मिक सांस्कृतिक संघर्ष शुरू हो जाते हैं। बांग्लादेश से आने वाली अवैध घुसपैठ की समस्या रोहिंग्या समुदाय के लोगों के कारण और अधिक विकट हुई है, जिससे भारत बांग्लादेश संबंध बाधित हुए हैं। भारत बांग्लादेश संबंध वर्तमान में अच्छे दौर से गुजर रहे हैं। इसके कुछ उदाहरण निम्नवत हैं। एक, भारत बांग्लादेश के बीच वर्ष 2015 में लैंड बॉर्डर एग्रीमेंट हुआ है, जिसके तहत दोनों देशों के मध्य सीमा विवाद तो सुलझा ही, साथ ही सीमा में आने वाली बस्तियों के लोगों को अपनी पहचान मिली और इमिग्रेशन का खतरा भी कम हुआ है। दो, वर्तमान में भारत बांग्लादेश के मध्य कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए अगरतला अखोड़ा रेल संपर्क का समझौता हो चुका है, जिससे कोलकाता एवं त्रिपुरा के बीच ढाका होकर आवागमन होगा और भारत के सिलीगुड़ी गलियारे का विकल्प होगा। तीन, 18 सितंबर 2018 को प्रधानमंत्री मोदी व शेख हसीना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 130 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन, जिसे भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन की संज्ञा दी गई, का शिलान्यास किया। इस पाइपलाइन के जरिए भारत पूर्व में जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट रेल मार्ग से पहुंचाता था, अब सीधा पाइपलाइन से बांग्लादेश तक पहुंचाएगा, जिससे बांग्लादेश की ऊर्जा दक्षता में वृद्धि होगी। पृष्ठ संख्या 113। चार, बांग्लादेश भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में इंटरनेट की सुविधा को मजबूत करने के लिए अपने गेटवे कॉक्स बाजार से सुविधा देता है। पाँच, भारत बांग्लादेश के nuclear power project Rooppur nuclear power plant, जो 2400 मेगावाट क्षमता वाला है, के निर्माण में भागीदार के रूप में सहयोग दे रहा है। छह, भारत बांग्लादेश को विकासात्मक कार्यों के लिए लाइन ऑफ क्रेडिट ग्रांट उपलब्ध कराता है।
सात, भारत बांग्लादेश के मध्य पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए दो बस सेवाएँ प्रारंभ की गई हैं। पहली कोलकाता ढाका अगरतला और दूसरी ढाका शिलोंग गुवाहाटी। आठ, भारत बांग्लादेश के मध्य बंधन एक्सप्रेस नामक रेल सेवा का प्रारंभ कोलकाता से खुलना के मध्य व मैत्री एक्सप्रेस रेल सेवा कोलकाता से ढाका के मध्य अपनी सेवाएँ प्रदान कर रही है। नौ, बांग्लादेश ने भारत को चिटगांव और मंगोला पोर्ट का प्रयोग उत्तर पूर्वी राज्यों तक वस्तुओं को पहुँचाने की अनुमति के लिए पाँच वर्षों के लिए दी है। दस, बांग्लादेश न केवल सार्क बल्कि बिम्स्टेक व बीबीआईएन अर्थात भूटान, बांग्लादेश, इंडिया व नेपाल जैसे क्षेत्रीय मंचों के माध्यम से भारत से जुड़ा हुआ है। उपर्युक्त सकारात्मक पक्षों के बावजूद भारत बांग्लादेश के बीच कुछ मुद्दों पर असहमति है, जैसे तीस्ता नदी जल समझौता नहीं हो सका है। इसके अतिरिक्त बांग्लादेश में बढ़ते चीनी प्रभाव से भारतीय सुरक्षा पर सीधा असर पड़ता है। चीन बांग्लादेश में चटगांव पत्तन का निर्माण कर रहा है, जो चीन की स्ट्रिंग ऑफ़ पर्ल का हिस्सा है। बांग्लादेश में शेख हसीना ने लगातार तीसरी बार सरकार बनाई है। ये स्थिति भारत बांग्लादेश के संबंधों को अवश्य ही नई ऊंचाइयाँ दे रही है। छह, भारत म्यांमार संबंध। म्यांमार में बौद्ध धर्म मानने वाले नागरिकों की बहुलता और हिंदू संस्कृति का प्रभाव होने के कारण भारत म्यांमार सांस्कृतिक संबंध सुदृढ़ हैं। म्यांमार भारत और आसियान देशों के मध्य सेतु का कार्य करता है। वर्तमान सरकार के द्वारा एक्ट ईस्ट नीति के अंतर्गत म्यांमार को अत्यधिक महत्व प्रदान किया गया है, जिसके तहत भारत म्यांमार के साथ संबंधों को मजबूती प्रदान करने के लिए निम्न कार्य कर रहा है। कालादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट परियोजना। ये योजना तीन मार्गों को विकसित करने का कार्य करेगी। एक, समुद्री मार्ग, दो, नदी मार्ग और तीन, सड़क मार्ग। इस परियोजना के अंतर्गत पश्चिम बंगाल के हल्दिया पोर्ट को म्यांमार के सितवे पोर्ट, जिसे भारत के सहयोग से विकसित किया जाएगा, को समुद्री मार्ग से जोड़ा जाएगा। इसके पश्चात सितवे से कालादान नदी के माध्यम से म्यांमार के पलेटवा से जोड़ा जाएगा और इसके बाद पलेटवा को सड़क मार्ग से भारत के उत्तर पूर्वी राज्य मिजोरम से जोड़ा जाएगा। इस परियोजना का उद्देश्य भारत का मुख्य भूमि क्षेत्र, जो सिलीगुड़ी मार्ग के माध्यम से जुड़ता है, पर भारत की म्यांमार पर निर्भरता को समाप्त करना है। ये समझौता वर्ष 2008 में हुआ था। कार्य 2010 में प्रारंभ हुआ और कार्य वर्ष 2015 में पूरा हो जाना था, परंतु वित्त की कमी के चलते ये परियोजना पूरी नहीं हो पाई। वर्ष 2019 तक इसे पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है।
सितवे में सेज की स्थापना। भारत म्यांमार के सितवे में सेज की स्थापना कर रहा है, जो चीन द्वारा म्यांमार के कावा कव्यू में बनने वाले सेज के करीब है। चीन का ये सेज स्ट्रिंग ऑफ़ पर्ल का हिस्सा है। Bharat Myanmar friendship bridge. Myanmar की सरकार द्वारा इस ब्रिज को दोनों देशों के नागरिकों के लिए खोल दिया गया है। भारतीय नागरिक विशेष परमिट लेकर म्यांमार जा सकते हैं, जबकि म्यांमार के नागरिक बिना परमिट के भारत में प्रवेश कर सकते हैं। भारत म्यांमार थाईलैंड त्रिपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग। इस राजमार्ग के निर्माण पर तीनों देश कार्य कर रहे हैं। 1400 किलोमीटर लंबे इस राजमार्ग को वर्ष 2019 में पूरा कर लिया जाएगा, जिससे तीनों देशों के बीच व्यापार, स्वास्थ्य, शिक्षा व पर्यटन के क्षेत्र में वृद्धि होगी। ये महत्वाकांक्षी योजना चीन के बढ़ते प्रभाव के लिहाज से अहम है, जो ओबोर योजना के तहत आर्थिक और राजनीतिक विस्तार कर रहा है। प्रधानमंत्री मोदी के अनुसार भारत म्यांमार संबंधों को फाइव बी के माध्यम से मज़बूत किया जा सकता है। पहला बी बुद्धिज्म, दूसरा बी बिज़नेस, तीसरा बी बॉलीवुड, चौथा बी भरतनाट्यम, पांचवा बी बर्माटिक। सात, भारत श्रीलंका संबंध। श्रीलंका ने चीन को हम्बनटोटा पत्तन विकसित करने की अनुमति पहले से ही दे रखी है। चीन के लिए इस पत्तन का विकास एक ओर विदेशी निवेश को बढ़ाना और लाभ अर्जित करना है तो वहीं दूसरी ओर भारत की समुद्री सीमा पर निगरानी रखना है। ये स्थिति भारत की सामरिक दृष्टि से कमज़ोर कूटनीति को दर्शाती है। परस्पर सुरक्षा के लिए दोनों राष्ट्रों ने सैन्य संबंधों में प्रगाढ़ता लाने का प्रयास किया है। आठ, भारत मालदीव संबंध। मालदीव ने दशकों पुरानी इंडिया फ़र्स्ट नीति को तिलांजलि दे दी है। उक्त से स्पष्ट है कि पारंपरिक तौर पर भारत के साथ रहने वाले उसके पड़ोसी भारत से दूर जा रहे हैं। सार्क पूर्णतया निष्क्रिय हो चुका है। अतः इन चार वर्षों में भारत की विदेश नीति पड़ोसी देशों के साथ संबंध प्रगाढ़ करने में विफल होती दिख रही है, जबकि जिन देशों से कूटनीतिक जीत का दावा किया जा रहा है वो अस्थायी है। आवश्यकता इस बात की है कि पड़ोसी देशों को साथ लेते हुए पारंपरिक मित्रों को एकजुट करते हुए नए देशों के साथ संबंधों को मज़बूत किया जाए। इससे ही भारत निकट भविष्य में विश्व की महाशक्ति के रूप में स्थापित हो सकता है। पृष्ठ संख्या 114।